आज हम बनाएँगे मटर से बहुत ही टेस्टी और चटपटा नाश्ता। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले हमें मटर को पीस लेना है। तो ये देखिए, हम इसे दरदरा सा पीसेंगे, बहुत ज़्यादा बारीक हमें इसे नहीं करना है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरीके से हमें इसे पीस लेना है। और उसके बाद अब हम आटा ले लेंगे। तो एक कटोरी हमने आटा ले लिया है, उसमें कुछ मसाले डालेंगे। तो हमने एक हरी मिर्च को काट कर डाल दिया है, थोड़ा सा कूटी हुई लाल मिर्च डाल देंगे, उसके बाद नमक डाल देंगे और बारीक कटी हुई ढेर सारी इसमें धनिया की पत्ती डाल देंगे और मिक्स कर देंगे। उसके बाद जितना हमने आटा लिया है उससे डेढ़ गुना पानी ले लेंगे, यानी कि जैसे हम एक कटोरी आटा लेते हैं तो डेढ़ कटोरी हम पानी डाल देंगे, यानी एक कटोरी और आधी कटोरी और। थोड़ा सा इसे हमें पतला ही बनाना है। तो ये देखिए, इस तरीके से हम थोड़ा थोड़ा सा पानी डालते जाएंगे और बहुत गाढ़ा बैटर नहीं बनाएंगे। इसे हमें अभी पकाना भी है, तो इसीलिए हम पानी अच्छे से इसमें डाल देंगे। उसके बाद कढ़ाई में तेल गरम करेंगे, उसमें डाल देंगे एक चम्मच जीरा। जब जीरा चटक जाएगा तो उसमें डाल देंगे हम मटर को और थोड़ा सा भून लेंगे। हल्का सा इसे भून लेना है, जैसे कि हल्का इसका कच्चापन निकल जाए और हल्की सी खुशबू भी इसमें आ जाएगी। तो ये नाश्ता खाने में बहुत ही टेस्टी लगेगा। तो थोड़ा सा हमने डाल दिया है चाट मसाला। तो फ्रेंड्स, आप यहाँ पर अमचूर पाउडर डाल सकते हैं या फिर नींबू का रस भी डाल सकते हैं। अब इसे भी हम हल्के से मिक्स कर देंगे इसमें। उसके बाद जो आटा वाला बैटर है इसे इसमें डाल देंगे और लगातार चलाते हुए हम धीमी आंच पर इसे पका लेंगे। अगर आपको पानी कम लगे तो थोड़ा सा आप यहाँ पर पानी और भी डाल सकते हैं। हमें इसे बहुत अच्छी तरीके से पका लेना है, बिल्कुल भी ये कच्चा नहीं रहना चाहिए। जितनी अच्छी से ये पक जाएगा उतना अच्छा नाश्ता बनकर तैयार होगा और बहुत जल्दी ये बनकर तैयार हो जाता है। तो फ्रेंड्स, आप भी इस नाश्ते को ज़रूर ट्राई करिएगा। ये बहुत चटपटा और टेस्टी नाश्ता बनकर तैयार होता है और बहुत ज़्यादा हेल्दी भी होता है। और ये देखिए, हमने इस तरीके से बराबर मिक्स करते हुए इसे इतना पका लिया है। अभी हमें इसे और भी पकाना है, बिल्कुल इसका कलर चेंज हो जाएगा, इतना हमें पकाना है। और ये देखिए, तली में लगने लगा है, तो हम बिल्कुल धीमी आंच पर ही इसे पकाएंगे। तो इसे पकाने में लगभग 10 मिनट का समय लगेगा। और ये देखिए फ्रेंड्स, अच्छी तरीके से ये पक गया है और जब ये ठंडा हो गया है तो हमने दूसरे बर्तन में इसे ट्रांसफ़र कर लिया है।
और अब हम हाथों से इसे अच्छी तरीके से मसल लेंगे। उससे पहले हमने इसमें डाल दिया है थोड़ा सा आलू, यानी एक उबली हुई आलू को हमने इस तरीके से, ये देखिए पतला पतला सा कद्दूकस कर लिया है, जिससे कि इसमें गुठलियाँ ना रहें। और इसे भी मिक्स कर देंगे। आप बिना आलू के भी इसे बना सकते हैं, लेकिन आलू डालने पर थोड़ा सा और भी क्रिस्पी हो जाता है और टेस्टी भी लगता है। तो हमने इसमें आलू मिलाकर अच्छी तरीके से इसे मसल लिया है। लगभग पाँच मिनट तक इसे मसल लेंगे। ये देखिए, जिससे कि नाश्ता अच्छी तरीके से तेल में फूलेगा भी। और अब हाथों में थोड़ा सा तेल लगा लेंगे और जिस भी शेप में आप बनाना चाहते हैं, आप इसे बना सकते हैं। तो मैंने पतला पतला सा इस तरीके से टिक्की की शेप में इसे बना लिया है। ये देखने में और खाने में भी बहुत टेस्टी लगता है। तो पहले हम सारा इसी तरीके से बना लेते हैं, उसके बाद हम फ्राई करेंगे। और ये देखिए फ्रेंड्स, बहुत जल्दी बनकर तैयार होता है। तो मैंने सारा बना लिया है। ये देखिए, अब तेल गरम कर लेंगे। तो इसे हम सरसों के तेल में बना रहे हैं, जिससे कि खाने में भी बहुत हेल्दी होगा। ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरीके से हमने उलट पलट कर इसे पका लिया है। लगातार इसे चलाते हुए हम पका लेंगे। एक तरफ़ जब हल्का सा पक जाएगा फ्रेंड्स, तब इसे हम पलटेंगे, पहले नहीं तो टूट जाएगा। और ये बिल्कुल भी चिपकता नहीं है, ना कढ़ाई से चिपकेगा और ना ही ये आपस में चिपकेगा। बहुत टेस्टी बनकर तैयार होता है। तो आप भी इस नाश्ते को ज़रूर बनाइएगा फ्रेंड्स। अगर मेरा वीडियो आपको पसंद आएगा तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक भी कर दीजिएगा। और चैनल पर आप पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। तो इस तरीके से उलट पलट कर बिल्कुल क्रिस्पी होने तक मैंने इस नाश्ते को फ्राई कर लिया है। और ये नाश्ता खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है। आप इसे चटनी के साथ सर्व करिए। आप चाहे तो मीठी चटनी बनाइएगा या फिर हरी वाली चटनी। तो मैंने हरी वाली चटनी बनाई हुई है। इससे ये खाने में बहुत टेस्टी लगता है, एकदम चटपटा सा नाश्ता फटाफट से बनकर तैयार हो गया है। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं कितना ज़्यादा टेस्टी नाश्ता बनकर तैयार हुआ है। और मैंने थोड़ा सा हरी मिर्च भी फ्राई करके इसमें रख दिया है। ये नाश्ते को और भी टेस्टी बना देता है। आप हरी मिर्च के साथ खाइए या फिर चटनी के साथ खाइए। तो आप भी इस नाश्ते को बनाइएगा फ्रेंड्स। मिलते हैं एक नई वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। तब तक आप अपना ख्याल रखिएगा। Thanks for watching. जय माता दी फ्रेंड्स।